हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study point with KK पर। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कंप्यूटर हार्डवेयर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कंप्यूटर हार्डवेयर के बारे में जानेंगे, जैसे कि हार्डवेयर किसे कहते हैं, हार्डवेयर कितने प्रकार के होते हैं, इन सभी के बारे में हम जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसका उपयोग हम गणना और तुलना करने के लिए करते हैं। दोस्तों, कंप्यूटर दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, पहला आपका हार्डवेयर, दूसरा आपका सॉफ्टवेयर। दोस्तों, ये दोनों किसी भी कंप्यूटर सिस्टम के मुख्य भाग होते हैं। इन दोनों में से किसी एक की अनुपस्थिति में कंप्यूटर में कोई भी काम हम नहीं कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं। इन दोनों में से किसी एक के भी अनुपस्थिति में हम कंप्यूटर पर कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम हार्डवेयर के बारे में जानते हैं। हार्डवेयर क्या है? दोस्तों, कंप्यूटर के फिजिकल पार्ट को हार्डवेयर कहते हैं। हार्डवेयर कंप्यूटर का वह भाग होता है जिसे हम देख और छू सकते हैं। हार्डवेयर कंप्यूटर का वह भौतिक भाग है जिसकी मदद से पूरा कंप्यूटर बनता है। यानी कि दोस्तों, कंप्यूटर के वे भाग जिन्हें हम देख और छू सकते हैं उसे हार्डवेयर कहते हैं। दोस्तों, हार्डवेयर कंप्यूटर का बहुत ही महत्वपूर्ण भाग होता है। इसके बिना कंप्यूटर का कोई अस्तित्व नहीं होता है। यानी कि दोस्तों, कंप्यूटर का वह भाग जिसे हम अपनी आंखों से देख सकते हैं एवं हाथों से छू सकते हैं, वे सभी पार्ट आपके हार्डवेयर कहलाते हैं। हार्डवेयर वे डिवाइसेस होते हैं जो कंप्यूटर सिस्टम को चलाने के लिए आवश्यक होते हैं। जैसे दोस्तों, आपका मदरबोर्ड हो गया, प्रोसेसर हो गया, रैम हो गया, हार्ड डिस्क हो गया, कीबोर्ड हो गया, माउस, मॉनिटर, ये सभी आपके हार्डवेयर होते हैं। दोस्तों, हार्डवेयर को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला आपका इंटरनल हार्डवेयर, दूसरा आपका एक्सटर्नल हार्डवेयर। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके इन दोनों के बारे में जानते हैं। पहला है दोस्तों आपका इंटरनल हार्डवेयर। दोस्तों, इंटरनल हार्डवेयर वे हार्डवेयर होते हैं जो आपके कंप्यूटर केस के अंदर या कैबिनेट के अंदर लगे होते हैं। यानी कि दोस्तों, कंप्यूटर के अंदर मौजूद वह भाग जो कंप्यूटर को रन कराने में मदद करते हैं उसे इंटरनल हार्डवेयर कहते हैं। जैसे आपका मदरबोर्ड हो गया, प्रोसेसर हो गया, रैम हो गया, रोम, हार्ड डिस्क, एसएसडी, sound card, video card, ये सभी दोस्तों आपके इंटरनल हार्डवेयर के अंतर्गत आते हैं। यानी कि दोस्तों जो आपके कैबिनेट के अंदर जितने भी पार्ट लगे होते हैं ये सभी आपके इंटरनल हार्डवेयर के अंतर्गत आते हैं। दूसरा है दोस्तों आपका वहीं एक्सटर्नल हार्डवेयर। एक्सटर्नल हार्डवेयर वे हार्डवेयर होते हैं जो कंप्यूटर केस या कैबिनेट के बाहर होते हैं। यानी कि दोस्तों एक्सटर्नल हार्डवेयर वे हार्डवेयर होते हैं जिसे हम देख सकते हैं या जिस पर हम कार्य करते हैं उसे एक्सटर्नल हार्डवेयर कहते हैं। दोस्तों एक्सटर्नल हार्डवेयर के अंतर्गत आपके input devices, output devices, storage devices और पेरिफेरल डिवाइसेस ये सभी आपके एक्सटर्नल हार्डवेयर के अंतर्गत आते हैं। यानी कि दोस्तों जो आपके इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस होते हैं ये सभी आपके एक्सटर्नल हार्डवेयर के अंतर्गत आते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर इनपुट डिवाइसेस की बात करें तो आपका कीबोर्ड हो गया, mouse, scanner, track ball, joystick, light pen, OCR, microphone, touch screen, webcam, ये सभी आपके इनपुट डिवाइसेस के अंतर्गत आते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर आउटपुट डिवाइसेस की बात करें तो आपका मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, प्रोजेक्टर, प्लॉटर, स्पीकर, हेडफोन, ये सभी आपके आउटपुट डिवाइसेस होते हैं। दोस्तों अगर आप लोग इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग देख सकते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर आप लोग सॉफ्टवेयर टॉपिक से वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग सॉफ्टवेयर से संबंधित वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच में अंतर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।